राजनेता से माफिया बना मुक्तार अंसारी आज भले ही दुनिया से चला गया हो लेकिन एक जमाना ऐसा था जब उसका पुरवांचल में सिक्का चलता था मुक्तार जैसे जैसे आपराधी कद्विदियों में लिप्त होता गया वैसे ही उसके उपर मुकदमे भी होते चले गए रूंग्टा के परिवार को धमकाने का मामला हो या फिर भाजपा विधाय क्रिस्ना नंदर राय की हत्या मन्य हत्यकांट के गवाह रामचंद्र मौर की हत्या हो या फिर फरजी शस्त्र लाइसेंस हासल करने का मामला एक के बाद एक करीब 65 केस मुक्तार अंसारी के उपर दर्ज होते चले गए इनमें से करीब 20 मुकदमे विचारा धीन है इनमें आठ मामलों में मुक्तार अंसारी को सजा भी हो चुकी थी 2005 में मुक्तार अंसारी को पहली बार जेल हुई तबसे वसलाखों के पीछे ही था मुक्तार की जेल जरूर बदली लेकिन उसका रुटबा हमेशा बरकरार रहा जेल में रहने के बावजूद मुकतार अंसारी के नाम से अच्छे अच्छो का पसीना छुड़ जाता था मुकतार अंसारी कुछ महीने पहले पंजाब की जेल काट कर भी आया था 2017 में योगी सरकार आने के बाद माफियाओं पर शेकंजा कसा गया तो मुकतार अंसारी के होसले वीपस तो होते गए देखते ही देखते मुक्तार अंसारी घुटनों पर आ गया पिछले कई महीनों से मुक्तार बांदा जेल में बंद चल रहा था मुक्तार अंसारी पर कई जिलों में 65 मुकदमे दर्ज है पुलिस रिकॉर्ड के अनुसार मुक्तार अंसारी के सबसे ज़ादा मुकदमे गाजीपुर में दर्ज है इसके अलावा वारांसी, आजमगर, मौू, नैदिली, पंजाब, चंदौली, सोनबद्र, आगरा, लखनव, बाराबंकी, बांदा में भी कई आपराधिक मामले दर्ज है सत्ता संभालते ही अपराधियों के प्रति जीरो टॉलरेंस की नीत अपनाने के योगी सरकार के फैसले से ही माफिया डान, मुक्तार अंसारी के बुरे दिनों के शुरुवात हो गई थी साल 2017 में वो एक बार जेल गया, तो फिर पाहर नहीं आए बांदा जेल में बंद रहे मुक्तार अंसारी को पिछले 18 महीनों में, 8 मुकदमों में दोशी ठहराते हुए सजा सुनाई गई थी इन में से 2 मुकदमों में तो उसे उम्रकैत की सजा मिली थी 21 मुकदमों का इस समय विभिण नयायलों में ट्राइल चल रहा था अभी 13 मार्च 2024 को 36 साल पुराने फर्जी शस्र लाइसेंस के एक मामले में मुक्तार अंसारी को वारांसी के MPML कोड़ द्वारा उम्रकाइद की सजा सुनाई गई थी इसे पहले 5 जून 2023 को भी उसे आजीवन का रावास की सजा सुनाई गई थी यह मुकदमा 1991 में वारांसी के चेतगर्ज थाने में दर्ज हुआ था अंतरप्रांती गैंग यानी आईस 191 का लीडर रहा मुक्तार अंसारी गाजीपूर के मुहमदाबाद थाने का हिस्टी सीटर था उसके विरुद्ध दिल्ली वह पंजाब के लावा यूपी के गाजीपूर वारांसी चंदावली मुक्तार अंसारी के गैंग के सदस्यों के विरुद्ध 161 मुकद्मे दर्ज करते हुए उनसे संबंदित 175 लाइसेंसी शस्त्रधारकों के विरुद्ध भी कारवाई की गई थी इसके साथ ही गैंग से संबंदित 5 माफिया या सह अपराधी पुलिस के साथ मुट्वेड में मारे गय थी इतना इने गैंग से संबंदित 164 अवियुक्तों के विरुद्ध गैंगेश्टर एक्ट और 6 अवियुक्तों के विरुद्ध एनसे के तहत कारवाई करते हुए 608 करोल रुपए से अधिक की संपत्यों का दोस्तिकरण वजबतिकरण भी किया गया था साथी उन स्थाने में 1999 में 23 सितमबर 2022 को पांच वर्स का कठोर कारावास एवन 50.000.000 रुपए का अर्थ दंट गाजीबूर के मौम्दाबाद थाने में 2007 में दर्ज मुकदमे में 29 सब्रैल 2023 को 10 वर्ज का कटोर करावास एवं 5 लाख रूपय का 40 डंड गाजीपुर के करंडा थाने में 2010 में दर्ज मुकदमे में 27 September 2023 को 10 वर्स का कारवास एवं 5 लाख रुपए का अर्थ रंड वरानसी के भेलुपूर थाने में 1997 में दर्ज मुकदमे में 5.4 वर्स के कारवास एवं 10 हजार रुपए का अर्थ रंड योगी सरकार आने के बाद प्रदेश के माफियाओं पर कारवाई का सिलसला शुरू हुआ शासन और प्रशासन ने मिलकर पहले माफियाओं की कमर तोड़ी सरकार ने इन माफियाओं की कमर तोड़ने के लिए पहले इनकी संपत्ती को कुर्क करना शुरू कर दिया 11 नमंबर 2020 को मुकतार अंसारी की पतनी और सालों की 22 करोड की संपत्ति को कुर किया गया इसके बाद 13 नमंबर को दलितों की जमीन पर बने मुकतार के गोदाम पर बुल्डोजर चलाया गया 9 जून 2021 को बेटे अबास और उमर के नाम पर रजिस्टर जमीन को जब्त किया गया तीन अगस्त को मुकतार के साले आतिफ का अलिशान बंगला सील किया गया इसी साल 26 अक्तूबर को गाजीपुर में बन रहा मुकतार का कॉम्पलेक्स भी सील कर दिया गया नवंबर में लखनवू के हुसेन गज में मुकतार की 3 करोड की संपत्ती को कुर्क किया गया 22 दिसंबर को मुकतार की 17 दुकाने सील की गए 23 फरवरी 2022 को विदान सभा चुनाओं के दोरान मुकतार के गजल होटल पर गाज गिराई गई इस दौरान 72 लाख रूपय के गहने भी जब्त किये गए मुकतार और उसके परिवार के खिलाफ शासन प्रशासन की कारेवाई बंध हुई लेकिन आगे भी जारी रही चलिए आपको मुकतार अंसारी के कुछ जगन अपरादों के बारे में भी बता देते हैं गाजीपुर में भाजपा विधायक क्रिस्नानंद राय की हत्या, मन्या हत्यकांट के गवाह रामचंद्र मौर की हत्या, फरजी शस्त्र लाइसन्स हासिल करने पर केस, कॉंग्रेस के नेता अजाराय के भाई की हत्या, महु में एस रेडी ठेकेदार मन्ना सिंग हत्यकांट राम चंद्र मौर के बॉडिगार्ड सिपाई 37 मर्डर केस इलाभाद की स्पेसल MLA कोट गैंगेश्टर के 4 केस 1996 को गाजीपूर में ASP शंकर जैसवाल पर जान लेवा हमला आजमगड के एराकला गाउं में मजदूर की हत्या 1997 में पुरवांचल के कोईला कारोबारी रूंगटा अपहरर 32 साल पुराने ओधेस राय हत्याकांड में जून 2023 में उम्रकैद और 120,000 रुपे जुर्मानिक के सजा मुकतार अंसारी को सुनाई गई थी मुकतार को सजा के साथ ही एक बार फिर साबित हो गया था गुनाहों की मियाद चाहे जितनी भी लंबी क्यों नहों एक नेक दिन खत्म हो जाती है और गुनाहगार को अपने किये की सजा भुगतनी पड़ती है यह पांचवा मामला है जिसमें मुकतार को सजा सुनाई गई थी मुकतार पर कुल 65 मुकदमे थे एक एक कर जिस तरह उसे सजा मिल रही थी उससे अब लगवक तैह हो चुका था कि दश्कों तक पुरवांचल में दह्शत पहलाने वाले इस माफिया को अब बाकी की उम्र जेल में ही गुजारनी थी मुकतार के गुनाहों की फियरिस्त बेहत लंबी है करीब पांच दर्जन संगीन मुकदमे दर्ज होने के बावजूद मुकतार को दो साल पहले सजा किसी मामले में नहीं हो सकी थी कभी गवाहों को धमका कर, कभी उन्हें खरीद कर, कभी फाइले गायब करा कर तो कभी पेशी से गेर हाजिर रहकर मुकतार ने अपने खिलाफ अदालत में चल रहे किसी मामले को मुकाम तक नहीं पहुँचने दिया लेकिन 2017 में उत्तर प्रदेश में योगी आजितनात की सरकार बनने के बाद मुकतार के मुश्किलों के दिन शुरू हो गए सरकार की कोशिसों से मुकतार को पंजाब की जेल से बांदा जेल में शिफ्ट करा गया और उसके बार अलादत में उसके खिलाफ दर्च मामलों में मजबूत पैरवी शुरू होई गवाहों के सुरक्षा मिलने लगी तो कोट में गवाहियां भी होने लगी और जब गवाह कोट पहुचने लगे तो मुकतार अंसारी के बुरे दिन शुरू हो गए मुकतार ने पूरवांचल में अपने अपराद का सामराज फैला रखा था करीब 40 सालों से वो अपराद की दुनिया में सक्री था किसी जवाने में यूपी की सियासत में भी मुकतार का सिक्का चलता था जेल में वो दरबार लगाता था 40 साल के आपरादी के तिहास में मुकतार का नाम कई चर्चित मामलों में आया उस पर विश्व हिंदू परिसत के कोसा दक्ष और कोईला कारोबारी नंद किशोर रोंगटा को किटने अप करवाने का भी आरोप लगा था नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई ख़बर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24